दोस्तों नमस्कार, आज हमारे यहाँ शनिवार को प्याज का अवकाश रहता है, पर दोस्तों आप देख सकते हैं कल अलवर मंडी में प्याज की आवक में बढ़ोतरी देखी गई और इसका असर देख सकते हैं रात को देर रात तक प्याज की तुलाई भी चलती रही। हालांकि दोस्तों प्याज की आवक लगभग अस्सी हज़ार कट्टों के करीब देखी गई थी और दोस्तों ये आवक नॉर्मल किसान लगभग छः से सात बजे फ्री हो जाते हैं तोल करके, पर कल कुछ अलग दो तीन कारण भी रहे जो इस वजह से प्याज की तुलाई काफ़ी देर तक होती रही और देर रात तक प्याज की तुलाई चलती रही। कल दोस्तों गाड़ियों की शॉर्टेज देखी गई, इस वजह से गाड़ियां समय पर नहीं लग पाई और इस वजह से प्याज की जो तुलाई है वो काफ़ी देर तक चलती रही और लगभग किसान लगभग 12 बजे या साढ़े ग्यारह बारह बजे तक भी रात को मंडी से अपना काम प्याज की तुलाई करके फ्री होकर मंडी से निकल पाए। और दोस्तों दूसरा कारण है कुछ अभी लेबर की कमी भी अलवर मंडी में बनी हुई है, इस वजह से भी प्याज की तुलाई में कल देरी होने के कारण भी बताया जा रहा है। हालांकि अब धीरे धीरे ये समस्या का समाधान हो जाएगा और दोस्तों अब धीरे धीरे प्याज की आवक में और भी बढ़ोतरी देखी जाएगी, क्योंकि दोस्तों इस समय जो प्याज का अपना है अलवर में पीक पीक समय चलने वाला है और प्याज की आवक में इस बार ऐसा लग रहा है कि बम्पर आवक रहने की संभावना रहेगी, क्योंकि दोस्तों जो प्याज की बुआई है वो एक साथ हुई है और अलग अलग समय पे कम हुई है, क्योंकि जो मौसम खुला है उस हिसाब से प्याज की बुआई की गई थी लगातार बारिश के बाद, तो इस वजह से जो प्याज का जोर रहेगा वो एक साथ रहेगा। और लगभग जो प्याज की अगर बुआई है दोस्तों 20 और अगस्त और 1 सितंबर के बीच में हुई है, वो प्याज की बुआई काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। तो दोस्तों एक साथ अलवर मंडी में प्याज आने की संभावना रहेगी।